नमस्कार साथियों। साथियों, आज के लेक्चर में मैं Tangent and Normal के वेरियस टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस पर डिस्कस करूँगा। साथियों, लेक्चर का फॉर्मेट कुछ ऐसा है कि अभी तक के एग्जाम्स में आए हुए हर टाइप के क्वेश्चंस इस लेक्चर को देखने के बाद आप बहुत ही ईजिली कर सकेंगे। साथियों, इससे पहले मैंने Tangent and Normal के फुल कॉन्सेप्ट का लेक्चर अपलोड किया है। अगर आपने वह लेक्चर नहीं देखा है तो उसे अवश्य देखें, जिससे क्वेश्चंस में आप एक बेहतर अप्रोच लगा सकेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, कहा गया है for what value of k the line y equal to k x plus two will be tangent to the conic this. देखिए, सबसे पहले तो आप ये देखिए कि ये कोनिक जो है वो Hyperbola है, ये पहचानना आपको आना चाहिए। X square upon a square plus y square upon b square equal to one, इस फॉर्म में ये है। अगर हम यहाँ पर थर्टी सिक्स से डिवाइड कर देते हैं तो एक्स स्क्वायर अपॉन नाइन आ जाएगा, ये minus y square upon four equal to one. इससे हमको ए स्क्वायर इक्वल टू नाइन और बी स्क्वायर इक्वल टू फोर, ये वैल्यू हमको मिल जाएगी। सबसे पहले आपको मैं कंडीशन बता दूं कि अगर कोई भी line y is equal to m x plus c Hyperbola की Tangent है तो उसके लिए कंडीशन है c square equal to a square m square minus b square. इसी कंडीशन को हम यूज़ करके जो भी वैल्यूज़ किसी कांस्टेंट वगैरह की निकालनी है तो वो ईजिली निकाल सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर a square b square Hyperbola की इक्वेशन से हम निकालेंगे और ए और एम की वैल्यू, सॉरी सी और एम की वैल्यू हम लाइन से निकालेंगे। तो लाइन में आप देखिए यहाँ पे y is equal to k x plus two है, इसकी y is equal to m x से अगर हम कंपेयर करेंगे इसको तो m इक्वल टू के और c इक्वल टू टू आ जाएगा। अब हम इस कंडीशन को यूज करते हैं, c स्क्वायर की जगह देखिए यहाँ पर ये फोर आ जाएगा इक्वल टू ए स्क्वायर ये nine, m square k square हो जाएगा माइनस फोर। इससे के स्क्वायर की वैल्यू जो है वो सिक्स, ये एट बाई नाइन आ जाएगी। इससे के की वैल्यू हम निकाल लेंगे तो के की वैल्यू जो है वो plus minus two root two by three आ जाएगी। तो इस तरीके से ऑप्शन बी जो है वो हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, देखिए the line this will touch the Parabola y square equal to four a x plus a. तो सेम इसी तरह की है, यहाँ पे एक कंडीशन हमको देखनी है कि कौन सी सही होगी। तो अब देखिए यहाँ पर ये सारी कंडीशंस मैंने पिछले लेक्चर में बताई हैं कि y square equal to four a x अगर कोई Parabola है और y is equal to m x plus c अगर लाइन है, ये बात आप ढंग से देखिए, y square equal to four a x अगर Parabola है तो कंडीशन है c is equal to a by m. But यहाँ पर Parabola जो है वो y square equal to four a x plus a है, तो इसके लिए कंडीशन जो है वो हमारी है c is equal to A by M plus M A. इस बात का आपको विशेष ध्यान देना है कि यहाँ पर जो कॉन्सेप्ट मैंने यहाँ पर बताई थी कंडीशन, वो c equal to A by M जो थी वो Parabola y square equal to four A x की थी, बट यहाँ पे Parabola चेंज हो गया है। अब मान लीजिए कुछ और Parabola आ जाए तो फिर आपको इसका जो डेरिवेशन था वो पूरी वर्किंग करनी चाहिए। तो उसके लिए आप पिछला लेक्चर आप देखें, मैं फिर से आपसे कह रहा हूँ पिछला लेक्चर अगर आप देखेंगे तो इन क्वेश्चंस पे आपकी अप्रोच बहुत अच्छी हो जाएगी। तो आते हैं हम यहाँ पर इस क्वेश्चन पे फिलहाल। तो इसके लिए यहाँ पर देखिए कि m और c की वैल्यू हम निकालेंगे लाइन की इक्वेशन से और a जो है वो Parabola की इक्वेशन से निकालेंगे। तो आप देखिए a a है यहाँ पर। अब m और c के लिए इसको हम y equal to m x plus c के टर्म में लिखेंगे तो ये y sine alpha equal to minus x cos alpha plus p हो जाएगा। फिर हम साइन अल्फा से डिवाइड कर देते हैं तो y equal to minus cos alpha upon sine alpha into x plus p upon sine alpha आ जाएगा। तो देखिए इतना ये जो है वो m हो जाएगा और इतना जो है ये c हो जाएगा y is equal to m x plus c से कंपेयर करने पर। अब आ गया हमारा m और c की वैल्यू आ गई। A देखिए a है। अब हम इस कंडीशन को यहाँ पर यूज करते हैं जो c इक्वल टू मैंने बताई a by m plus m a. तो देखिए c की वैल्यू जो है वो p अपॉन साइन अल्फा है इक्वल टू a की वैल्यू a है अपॉन m की value minus cos alpha upon sine alpha है। तो देखिए minus cos alpha upon sine alpha ये हमारा ऊपर पहुंच जाएगा, फिर प्लस एम ए, तो फिर से यहाँ पे प्लस लेकिन यहाँ पे माइनस आ जाएगा, m हो गया ये हमारा और a a हो गया। अब इसमें हम यहाँ पर इसको सॉल्व कर लेंगे। देखिए यहाँ पर इधर का एलसीएम लेके सॉल्व कर लेंगे, साइन अल्फा कैंसिल हो जाएगा, तो फाइनली इससे हमको p cos alpha plus a बराबर जीरो मिल जाएगा। तो ऑप्शन ए जो है वो देखिए हमारा यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर थ्री में आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए यहाँ पर equation of tangent to the parabola y square equal to x which is perpendicular to the line this. अब हमें यहाँ पर इस Parabola की Tangent की इक्वेशन निकालनी है जो कि इस लाइन के परपेंडिकुलर है। तो यहाँ पर अब इन्हीं कंडीशन से जो है वो इक्वेशन निकली थी, ये सब आपको उस लेक्चर में मिलेगा जो मैंने पहला लेक्चर दिया है। इसका y square equal to four a x अगर कोई Parabola है तो इसकी Tangent की equation y is equal to m x plus a by m होती है। बट यहाँ पे parabola y square equal to x है देखिए, तो इससे हमको four a equal to one मिल रहा है, इससे हमको ए की वैल्यू मिल जाएगी वन बाई फोर। ए की वैल्यू अब हम यहाँ पर वन बाई फोर रख देंगे और m की वैल्यू देखिए हम निकालेंगे यहाँ पर लाइन की इक्वेशन से, तो line two x plus three y equal to four है। इससे हमको यहाँ पर इसको जब y is equal to m x plus c के टर्म में लिखेंगे, देखिए उधर ट्रांसफर करके, तो हमको मिल जाएगा ये y equal to m x plus c के फॉर्म में लाएंगे। तो इससे हमको इस लाइन की स्लोप मिल रही है minus two by three. But अब आप इस बात को समझिए कि जो Tangent है वो इस लाइन के परपेंडिकुलर है, तो Tangent इस लाइन के परपेंडिकुलर है तो Tangent की स्लोप ये नहीं होगी, ये तो इस लाइन की स्लोप हुई। तो Tangent की स्लोप जो हो जाएगी वो स्लोप ऑफ Tangent जो है वो हो जाएगी, इसको हम पलट देंगे और साइन चेंज कर देंगे। M one M two equal to minus one होता है, ये आपको मालूम होगा परपेंडिकुलर लाइन में, मतलब कि अगर एक लाइन की स्लोप जो है वो माइनस टू बाई थ्री है तो इसके परपेंडिकुलर लाइन की स्लोप जो है उसको हम पलट देंगे और साइन चेंज कर देंगे। तो एम की वैल्यू देखिए ये आ गई और ए की वैल्यू ये आ गई। अब एम की वैल्यू ये और ए की वैल्यू ये हम रख देंगे तो इसकी हमको इक्वेशन मिल जाएगी y equal to m x. M जो है देखिए यहाँ पर हमारा थ्री बाई टू एक्स है plus a by m, a जो है वो वन बाई फोर है, m अपॉन में थ्री बाई टू ऊपर पहुंच जाएगा। अब हम यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये six y equal to nine x plus one, ये हमारी Tangent की इक्वेशन आ जाएगी जो कि इस लाइन के परपेंडिकुलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, The line x minus y plus 2 equal to 0 touches the parabola y square equal to 8x at the point. अब हमें यहाँ पे कुल मिला के इस Parabola की ये लाइन जो है वो Tangent है, ये दिया गया है और कॉन्टैक्ट पॉइंट निकालना है, मतलब कि इस पॉइंट पर टच कर रही है, यानी कि कॉन्टैक्ट पॉइंट निकालना है। तो इसके लिए मेथड है, ये भी मैंने लेक्चर जो दिया है पहला उसमें बताया है। मैं आपसे फिर से एक बार रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आप उस लेक्चर को अवश्य देखें जिससे कि आप इन क्वेश्चन से बहुत ईजिली अप्रोच लगा सकेंगे। तो देखिए मेथड क्या है, अगर आपने नहीं भी देखा है तो इसको समझने की कोशिश कीजिए। हम यहाँ पर एक्स वन वाई वन मान लेते हैं कि कॉन्टैक्ट पॉइंट है। अब हम इस पॉइंट पर इक्वेशन ऑफ Tangent निकालते हैं, equation of tangent at point x one y one. तो इसके लिए देखिए यहाँ पर जो तरीका है, वाई स्क्वायर को वाई वाई वन लिख लेते हैं, इक्वल टू एट को इसको फोर इंटू टू एक्स लिख लेंगे और टू एक्स को एक्स प्लस एक्स वन लिख लेंगे। तो ये सब पूरा प्रोसेस है जो मैंने कॉन्सेप्ट वाले वीडियो में बताया है। अब हम यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करके एक तरफ a x plus b y plus c equal to zero के टर्म में लिख लेते हैं। तो देखिए ये फोर एक्स हो गया, ये उठा के उधर ले जाते हैं, माइनस वाई वाई वन और plus four x one equal to zero. तो यहाँ पर हमको Tangent की इक्वेशन एक ये प्राप्त हो गई, ये हमने point x one y one पर निकाली। और एक Tangent की इक्वेशन देखिए हमको दी गई है X minus y plus two equal to zero. तो इस तरीके से अब हमको यहाँ पर Tangent की दो इक्वेशन प्राप्त हो गई, एक जो गिवन थी वो, एक जो हमने एक्स वन वाई वन पर निकाली वो। अब हमें यहाँ पर अगर एक ही लाइन की दो इक्वेशन प्राप्त हो तो हम यहाँ पर कॉफिशिएंट कंपेयर कर सकते हैं। वो कैसे कंपेयर करेंगे, देखिए पहली इक्वेशन से x का कॉफिशिएंट फोर अपॉन दूसरी इक्वेशन से x का कॉफिशिएंट इक्वल टू वन है, इक्वल टू, अब पहली इक्वेशन से y का कॉफिशिएंट हम लेंगे तो ये माइनस वाई वन अपॉन दूसरी इक्वेशन से y का कॉफिशिएंट तो ये माइनस वन है। पहली इक्वेशन से कांस्टेंट जो है वो अपॉन दूसरी इक्वेशन से जो कांस्टेंट है वो लेंगे। अब हम यहाँ पर इसको इसके बराबर रख देंगे तो हमको x one equal to two मिल जाएगा और इसको इसके बराबर रख देंगे तो y one equal to four मिल जाएगा। तो इस तरीके से two comma four contact point आ जाएगा, डी ऑप्शन जो है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, TGT 2004 में आया हुआ क्वेश्चन है ये। वैसे मैं जो भी क्वेश्चन बता रहा हूँ सब ये किसी ना किसी टीचर्स रिक्रूटमेंट एग्जाम में आए हुए ही हैं ये। तो देखिए क्वेश्चन क्या है, tangent is drawn to ellipse, कोई Tangent है जो कि इस पॉइंट से इस Ellipse पर खींची गई है। Then the value of theta such that sum of intercepts on axis made by that by this tangent is minimum is. देखिए यहाँ पर जो Tangent यहाँ पर इस पॉइंट पर इस Ellipse पर खींची गई है उसके इंटरसेप्ट्स का सम जो है वो मिनिमम होगा, तो थीटा की वैल्यू क्या होगी ये निकालना है, ये क्वेश्चन है। तो हम इसके लिए करेंगे क्या, सबसे पहले तो इस पॉइंट पर Tangent की इक्वेशन निकालेंगे, फिर उसको इंटरसेप्ट फॉर्म में हम उसको चेंज करेंगे तो उससे हमको इंटरसेप्ट मिल जाएँगे, फिर उनका हम सम लेंगे, तो सम लेंगे तो ये फंक्शन बनेगा, मैक्सिमा मिनिमा की कुछ वर्किंग होगी, कैलकुलेशन थोड़ा ज़्यादा था मैंने सॉल्व कर दिया, देखिए मैं इसको डिस्क्राइब करता हूँ। तो हम ये कर्व है, इसके पहले तो x one y one point पर Tangent की इक्वेशन लिख लेंगे, एक्स स्क्वायर का x x one y square की जगह वाई वाई वन रख देते हैं यहाँ पर, फिर एक्स वन वाई वन की जगह ये हम पॉइंट रिप्लेस कर देंगे, पैरामेट्रिक पॉइंट ये हमको दिया गया है, तो ये हमको एक्स वन वाई वन की जगह ये पॉइंट रखने पर देखिए Tangent की इक्वेशन आ गई इस पॉइंट पे। अब हम इसको इंटरसेप्ट फॉर्म में चेंज करते हैं तो x upon a plus y upon b equal to one इस फॉर्म में लाते हैं। तो देखिए थ्री रूट थ्री तो यहाँ पे कैंसिल हो गया, थ्री रूट थ्री बचेगा और इस कॉस थीटा को हम वन अपॉन सेक थीटा लिख लेंगे, ऐसे इस साइन थीटा को वन अपॉन कॉसेक थीटा लिख लेंगे। तो इस तरीके से ये इंटरसेप्ट फॉर्म में Tangent की इक्वेशन हमको मिल जाएगी। अब देखिए x के नीचे जो लिखा है ये x इंटरसेप्ट है, y के नीचे जो लिखा है ये y इंटरसेप्ट है, इनका सम जो है वो मिनिमम हो, ये यहाँ पे कहा गया है। तो हम इसके लिए अब इसके फंक्शन बना लेते हैं सम ऑफ इंटरसेप्ट्स। तो देखिए यहाँ पे सम ऑफ इंटरसेप्ट हमने ये फंक्शन बना लिया, इसको हमने s से शो कर दिया।
अब हम यहाँ पर मैक्सिमा मिनिमा की वर्किंग करते हैं तो D S by D theta निकालते हैं। एस थीटा का फंक्शन है, देखिए D S by D theta निकाला, सेक थीटा का differentiation sec theta tan theta हो गया और कॉसेक थीटा का differentiation minus cosec theta cot theta हो गया। D S by D theta को हमने देखिए जीरो रख दिया तो दिस इक्वल टू दिस हमको मिल जाएगा। बाकी ट्रांसफर करके सॉल्व कर लेंगे तो cot cube theta equal to three root three आ जाएगा। थ्री रूट थ्री को हम रूट थ्री का क्यूब लिख सकते हैं, इससे cot theta equal to root three आ जाएगा तो theta equal to thirty degree आ जाएगा। Theta equal to thirty degree means की ऑप्शन सी जो है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, देखिए the locus of the point of intersection of perpendicular tangents to the ellipse. देखिए अब यहाँ पर डायरेक्टर सर्कल की थ्योरी आती है। डायरेक्टर सर्कल की थ्योरी, इसके डेरिवेशंस, प्रूविंग सब कुछ मैंने जो कॉन्सेप्ट वाला लेक्चर बनाया है, दिया है आपको, उसमें सब कुछ इसका मिल जाएगा। मैं यहाँ पर डायरेक्ट इसके जो लोकस होता है वो उसके लिए डायरेक्टर सर्किल की मैं वो लिख देता हूँ फार्मूला। लोकस यहाँ पर जो होता है इस डायरेक्टर सर्किल होता है, डायरेक्टर सर्किल, और उसकी इक्वेशन जो होती है वो x square plus y square equal to A square plus B square होती है। मैं यहाँ पर पूरा कॉन्सेप्ट ना बता के, क्योंकि उसमें काफ़ी समय लग जाएगा, उसके लिए आप पहला लेक्चर देखिए। तो मैं डायरेक्ट फार्मूला यूज़ कर रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर ए स्क्वायर बी स्क्वायर जो है उसके लिए पहले मुझे यहाँ पर करना क्या पड़ेगा कि ये जो Ellipse की इक्वेशन है इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना पड़ेगा। 144 से अगर हम डिवाइड कर देंगे इक्वेशन ऑफ Ellipse, देखिए क्या है यहाँ पे, इसको 144 से डिवाइड कीजिए तो x square upon nine plus y square upon sixteen equal to one आ जाएगा। तो इतना ये ए स्क्वायर हो जाएगा, इतना बी स्क्वायर हो जाएगा। तो लोकस जो है वो डायरेक्टर सर्किल होता है यहाँ पर परपेंडिकुलर टेंजेंट्स का Ellipse के। तो इसकी इक्वेशन अब हमको मिल जाएगी x square plus y square equal to A square plus B square nine plus sixteen यानी कि ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। तो ऑप्शन सी जो है वो सही होगा। मैं आपको बता देता हूं कि जैसे यहाँ पर Ellipse की देखिए मैंने लिखी ही है, Hyperbola का director circle x square plus y square equal to A square minus B square होता है, और पैरा सॉरी सर्किल का जो डायरेक्टर सर्किल होता है वो x square plus y square equal to two A square होता है, और Parabola का डायरेक्टर सर्किल ना होकर डायरेक्टर लाइन होती है x equal to minus A, ये उसकी डायरेक्ट्रिक्स की इक्वेशन होती है। तो ये चारों करके एक ये Ellipse का हो गया, ये Hyperbola का, ये सर्किल का और ये Parabola का, इनके डायरेक्टर सर्किल की इक्वेशन है डायरेक्टर सर्किल, बट Parabola में डायरेक्टर लाइन होती है जो कि डायरेक्ट्रिक्स होती है। और डायरेक्टर सर्किल का मतलब यह है कि किसी एक्सटर्नल पॉइंट से उस कर्व पर जो भी दो जो परपेंडिकुलर टेंजेंट्स खींची जाती हैं ऐसे पॉइंट्स का लोकस होता है डायरेक्टर सर्किल। बाकी इन सब की प्रूविंग्स वगैरह और जो भी फुल कॉन्सेप्ट है मैंने पिछले लेक्चर में दिया है, आप उसे अवश्य देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब आगे ये दो तीन क्वेश्चन जो हैं वो डायरेक्टर सर्किल से ही रिलेटेड हैं। क्वेश्चन देखिए क्या है, the tangents from which of following points to the ellipse this are perpendicular. किस पॉइंट से, फिर से वही वाली बात आती है कि जैसे ये कोई Ellipse है, ऐसे पॉइंट्स का हमको Locus Director circle प्राप्त होता है जिससे कि जो टेंजेंट्स ड्रॉ की जाती हैं वो परपेंडिकुलर होती हैं, इनके बीच का एंगल जो है वो परपेंडिकुलर होता है। तो इन सबको मिलाने पर ही ये डायरेक्टर सर्किल हमको प्राप्त होता है। तो यहाँ पर देखिए कि जो Ellipse की इक्वेशन दी गई है, इसका फिर से डायरेक्टर सर्किल का हम ये यूज़ करेंगे तो इसके डायरेक्टर सर्किल की इस जो इक्वेशन है वो हो जाएगी यहाँ पर x square plus y square equal to a square plus b square, ये आपके सामने लिखी है। ए स्क्वायर बी स्क्वायर हमें इसी Ellipse की इक्वेशन से मिलेगा। इसमें जब हम डिवाइड कर देंगे तो देखिए ये हमको इसकी इक्वेशन मिल जाएगी x square upon five plus y square upon four equal to one. तो ए स्क्वायर और बी स्क्वायर जो है वो यहाँ पर फाइव और फोर आ गए। तो इस तरीके से यह हमको इसकी इक्वेशन मिल गई x square plus y square equal to nine. ये Ellipse के डायरेक्टर सर्किल की इक्वेशन आ गई। अब ये जिस पॉइंट की बात कर रहा है ये इसी डायरेक्टर सर्किल पर स्थित होगा। तो अब हम यहाँ पे इन पॉइंट्स में से देखेंगे कि कौन सा पॉइंट जो है वो इसको सेटिस्फाई कर रहा है, ये हमको चेक करना पड़ेगा, क्योंकि पॉइंट अलग से निकालने का कोई प्रोसेस नहीं है, उसके लिए हमको पॉइंट को सेटिस्फाई करके देखना पड़ेगा। तो इन चारों में जो भी पॉइंट सेटिस्फाई हो जाएगा इस सर्किल पर, देखिए यहाँ पर ये पॉइंट जो है वो डायरेक्टर सर्किल की इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा। तो यहाँ पर हम जब चेक करेंगे तो हमको ये पहला पॉइंट जो है वो one comma two root two, यही हमको सेटिस्फाई मिल होके मिल जाएगा। देखिए one comma two root two, आप इसको इस पर सेटिस्फाई कराइए, वन का स्क्वायर वन और टू रूट टू का स्क्वायर एट इक्वल टू नाइन आ जाएगा। तो कुल मिला के one comma two root two point जो है वो इसके डायरेक्टर सर्किल पर स्थित होगा। इसका मतलब है कि इसी पॉइंट से जो है वो परपेंडिकुलर टेंजेंट्स ड्रॉ की गई हैं। तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the locus of point of intersection of the perpendicular tangents to the parabola x square equal to four a y. एक बात आप ध्यान दीजिए कि मैंने यहाँ पर चारों Parabola, सर्किल, Ellipse, Hyperbola सबके डायरेक्टर सर्किल की इक्वेशन लिखी थी, बताया था कि Parabola में डायरेक्टर सर्किल ना होकर डायरेक्टर लाइन होती है जो कि डायरेक्ट्रिक्स होती है। बट ये x इक्वल टू माइनस है, ये जो मैंने इक्वेशन लिखी है ये parabola y square equal to four a x की है। देखिए जैसे कि ये कोई parabola y square equal to four a x है, इस पर ये जो डायरेक्ट्रिक्स है x equal to minus है, इसके किसी भी पॉइंट से हम यहाँ पर टेंजेंट्स ड्रॉ करेंगे तो उनके बीच का एंगल जो है वो 90 डिग्री ही रहेगा। तो यहाँ पर ये लाइन जो है वो इसकी डायरेक्टर लाइन होगी। लेकिन यहाँ पर parabola x square equal to four a y इसकी बात हो रही है, तो इसकी जो डायरेक्ट्रिक्स होगी ये एक्स एक्सिस हो गया, ये डायरेक्ट्रिक्स इसकी y equal to minus a होती है। तो यहाँ पर ये जो है वो डायरेक्टर लाइन का काम करेगी। तो locus of points of intersection of perpendicular tangents, यानी कि इसके किसी पॉइंट से जो परपेंडिकुलर टेंजेंट्स ड्रॉ की जाएंगी उनके, अ, बीच का 90 डिग्री एंगल हमको मिलेगा। तो यानी कि इस Parabola की जो डायरेक्ट्रिक्स होगी वो यहाँ पर आंसर होगा। ऑप्शन सी जो है वो इसका आंसर होगा y equal to minus A. ये आपको ध्यान देना है कि Parabola में जो, अ, परपेंडिकुलर टेंजेंट्स का लोकस होता है वो डायरेक्ट्रिक्स होती है, लेकिन Parabola के इक्वेशन के हिसाब से हम आंसर देंगे। अगर y square equal to four x Parabola होता तो x equal to minus A answer आएगा। एक और क्वेश्चन अब देखिए आप, डायरेक्टर सर्किल से ही रिलेटेड है ये। If y equal to x plus 2 is tangent to the parabola y square equal to 8x, देखिए इस फॉर्म का ये Parabola होगा, इसकी tangent है y equal to x plus 2, ये कोई लाइन है y equal to x plus 2, ये इसकी tangent है। Then point from where tangent drawn to the parabola is perpendicular to given tangent. अब ये जो given tangent है इसी के परपेंडिकुलर एक tangent drawn की गई है, तो वो किस पॉइंट से पास होगी या किस पॉइंट पे ड्रॉन की गई है, खींची गई है, ये यहाँ पर हमको बताना है। तो अब आप इस बात को देखिए कि यहाँ पर ये एक tangent दी गई है और इसके परपेंडिकुलर कोई दूसरी tangent है, यानी कि उसका इंटरसेक्शन पॉइंट जो है वो इसकी डायरेक्टर लाइन पर होगा, क्योंकि इन दोनों टेंजेंट्स के बीच का एंगल 90 डिग्री यहाँ पर गिवन है। तो अब हमको ये बात पता चल गई कि इन दोनों tangent, जो एक गिवन tangent है और एक दो जो, जो दूसरी tangent है जो ड्रॉन करनी है इसी गिवन tangent के परपेंडिकुलर, उनका इंटरसेक्शन पॉइंट यानी कि कहाँ पर है, वो डायरेक्टर लाइन पे है x equal to minus A पर। तो x equal to minus है, यहाँ पर डायरेक्टर लाइन जो है वो x equal to minus A ना होके a की जगह देखिए 2 आ जाएगा, four a equal to eight है तो a equal to 2, तो ये हमें लाइन मिल गई। अब इस लाइन पे जो पॉइंट होगा वही यहाँ पर इन चारों ऑप्शन में सही होगा। तो देखिए यहाँ पर x equal to minus two जो है वो केवल ऑप्शन डी में हमको दिख रहा है, तो ऑप्शन डी यानी कि ये पॉइंट जो है वो माइनस टू कॉमा जीरो होगा। इस पॉइंट से जब ये वाली tangent ड्रॉ की जाएगी तो वो इस tangent के परपेंडिकुलर होगी, तो इस तरीके से ऑप्शन डी जो है वो सही होगा। अब हम आते हैं रेडियस ऑफ डायरेक्टर सर्किल। इसमें भी देखिए नई बात अब पूछी जा रही है, radius of director circle of this. अब देखिए ये कोई सर्किल है, इसके हमको डायरेक्टर सर्किल की रेडियस निकालनी है। तो इसके लिए आप देखिए इसके डायरेक्टर सर्किल का आप इक्वेशन निकालिए। इक्वेशन ऑफ डायरेक्टर सर्किल देखिए क्या होती है, मैंने बताया अभी पीछे क्वेश्चन में बताया था, x square plus y square बराबर टू ए स्क्वायर, ये सर्किल के डायरेक्टर सर्किल की इक्वेशन होती है। तो यहां पर x square plus y square बराबर a square, where a square इस रेडियस का स्क्वायर है जो गिवन सर्किल है इसके, तो ये टू ए स्क्वायर की जगह हम एट रख देंगे तो ये सिक्सटीन आ जाएगा। तो कुल मिला के डायरेक्टर सर्किल की equation x square plus y square equal to sixteen आ गई, यानी कि इसकी रेडियस जो है वो फोर हो जाएगी। तो ऑप्शन ए जो है वो हमारा यहाँ पर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, ये पीजीटी 2004 में आया हुआ क्वेश्चन है। देखिए, the equation of common tangent of parabola this and ये रेक्टेंगुलर Hyperbola है, इन दोनों की कॉमन Tangent की इक्वेशन हमको निकालनी है। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर प्रोसेस होता है, उस प्रोसेस को आप समझिए कि इन दोनों में से किसी एक कर्व की इक्वेशन हम ले लेंगे Slope form में Tangent की इक्वेशन। अब हम फिर उसके बाद मान लेंगे कि वो दूसरी जो है वो कर्व है उसकी भी Tangent है, क्योंकि कॉमन Tangent की बात कर रहे हैं यहाँ पे पूछ रहे हैं। तो हम जो Tangent इस Parabola की मानेंगे उसको हम मान लेंगे कि वो इस भी, अ, कर्व की Tangent है। तो इस तरीके से ये कॉमन Tangent हो जाएगी। और जब वो जो लाइन है जिसको कि हम इसका Tangent मान रहे हैं वो इसकी Tangent होगी, तो उसके लिए वर्किंग है जो आपने पिछले वीडियो में देखी है कि बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी हम यूज़ करते हैं, उसको यूज़ करेंगे। तो इस तरीके से ये पूरा मेथड होगा हमारा, जिससे कि हमको कॉमन Tangent की इक्वेशन मिल जाएगी। देखिए अब यहाँ पर मेथड, सबसे पहले हम मान लेते हैं equation of tangent of parabola. पूरा प्रोसेस आप देखिएगा इसका, y square equal to eight x is, देखिए y is equal to m x plus a by m होता है, a यहाँ पर देखिए टू हो जाएगा तो टू बाई एम आ गई है इक्वेशन। अब हम करेंगे क्या यहाँ पे, इसको मान लेते हैं कि ये Hyperbola की मैं पूरा लिख देता हूं, let this is also tangent of x y equal to minus one. अब अगर ये x y equal to minus one की भी Tangent है तो अगर हम इस लाइन को इस Parabola के साथ सॉल्व करेंगे तो जो एक्स और वाई की वैल्यू आएंगी वो सेम आएंगी, क्योंकि अगर कोई Tangent है किसी कर्व की तो सॉल्व करने पे एक्स और वाई की दो अलग-अलग वैल्यू ना प्राप्त होके एक ही वैल्यू प्राप्त होती है। तो वहां पे जो एक्स में या वाई में क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी उसके रूट इक्वल होंगे, तो हम बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी रख सकते होंगे। तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं, तो यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं, देखिए एक्स वाई की जगह हम इसमें ये पूरी वर्किंग मैंने डेरिवेशन में पिछले वीडियो में बताई है, जो कॉन्सेप्ट वाला वीडियो है आप उसको अवश्य देखें, मुझे बार बार कहना पड़ रहा है, आप उसको देखेंगे तो ये सारा मैटर आपको ईजिली क्लियर हो जाएगा। M x plus two by m equal to minus one. अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं, तो ये m square x square plus two x equal to minus m, सब कुछ एक तरफ ले आते हैं, तो ये m square x square plus two x plus M equal to zero. देखिए ये एक्स में क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गई, जैसा कि मैंने बताया कि एक्स की दो वैल्यू जो मिलेंगी वो इक्वल होंगी, तो हम b square minus four A C बराबर जीरो या बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी ये हम यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए बी स्क्वायर बराबर फोर ए सी रखेंगे, बी टू है, इसका स्क्वायर करा तो फोर बराबर फोर ए जो है वो देखिए एम स्क्वायर है और सी जो है वो एम है, तो ये फोर एम क्यूब आ गया, तो एम क्यूब बराबर वन आ गया, तो इससे एम इक्वल टू वन आ जाएगा। एम इक्वल टू वन आ गया, तो अब यहाँ पर इक्वेशन जो है ऑफ Tangent या कह लें आप कॉमन Tangent, इसकी इक्वेशन हो जाएगी। ये हमने इक्वेशन मानी थी, इसमें m की जगह वन रख देते हैं तो y equal to x plus two, ये आंसर हमारा ऑप्शन डी जो है वो सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सेम ऐसा ही क्वेश्चन है। The equation of line touching both the parabola this and this, दोनों Parabola है यहाँ पर, तो दोनों को टच करने वाला मतलब कि वही कॉमन Tangent की इक्वेशन, तो पूरा का पूरा वही प्रोसेस होगा। बस एक क्वेश्चन और मैंने यहाँ पे डाला है ताकि आपको ये मैटर क्लियर हो जाए। तो देखिए यहाँ पर हम इस Parabola की एक Tangent की इक्वेशन मान लेते हैं, y equal to m x plus a by m होती है। A यहाँ पर देखिए a इक्वल टू वन है इस Parabola का, तो ये इसकी Tangent की इक्वेशन हो गई। अब हमने सपोज कर लिया कि ये जो Tangent है वो इस कर्व की भी Tangent है, तभी ये कॉमन Tangent बनेगी। तो अब हमने यहाँ पर इसकी Tangent इस मान ली कि ये जो Tangent है वो इसकी भी Tangent है। तो अब हम यहाँ पर इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो हमने y की जगह ये जो भी m x plus one by m है वो हमने इसकी इक्वेशन में रखा। तो देखिए यहाँ पर x square equal to minus thirty two और y की जगह ये हमने यहाँ पे रख दिया। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो m में सॉरी x में क्वाड्रेटिक इक्वेशन हमको मिल जाएगी। तो इसको सॉल्व करने पे x की दो इक्वल वैल्यू आनी है, तो हम b स्क्वायर बराबर फोर ए सी यूज कर सकते हैं। तो देखिए b स्क्वायर यहाँ पे थर्टी टू एम स्क्वायर का whole square equal to four A C A m है, सी थर्टी टू है। सॉल्व करेंगे तो m की वैल्यू देखिए ये वन बाई टू आ जाएगी। तो अब हमारी इक्वेशन ऑफ कॉमन Tangent जो है वो इसमें m की वैल्यू रख देंगे, y equal to m one by two रख देंगे तो x by two plus one by m जो है वो टू आ जाएगा। ये इस तरह से हमको इक्वेशन प्राप्त हो जाएगी। इसको हम पूरा सॉल्व कर लेंगे तो x minus two y plus four equal to zero, ये हमारी कॉमन Tangent की इक्वेशन आ जाएगी। साथियों अब मैं आज के लेक्चर को यहीं पर समाप्त करता हूँ। मैंने पूरे Tangent को दो लेक्चर्स में कवर किया है, बाकी नेक्स्ट लेक्चर में मैं Normal को कवर करूंगा। इस तरीके से पूरा Tangent and Normal जो है वो आपका तीन लेक्चर में कवर हो जाएगा।